नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे हैं और अपना अपने परिवार का बहुत अच्छे से ध्यान रख रहे हैं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल नहीं सब्सक्राइब किया तो फिर क्या किया दोस्तों, जाइए ना इस वक्त में चैनल सब्सक्राइब कीजिए ना, पैसा थोड़ी लगता है दोस्तों इस काम का। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक चीज़ देखेंगे कि ये जो express entry का लेटेस्ट राउंड ऑफ इनविटेशन जो कि कल June 27 को हुआ है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा दोस्तों। और एक बात मैं क्लैरिफाई कर दूं कि मैं कोई इमिग्रेशन कंसल्टेंट या गवर्नमेंट बॉडी नहीं हूं, तो अगर आप इस वीडियो से कुछ ले रहे हैं तो अपने रिस्क पर ले रहे हैं। सो, सो दोस्तों ये ड्रॉ 27 को हुआ था जून को, और हम सब जानते हैं कि ircc ने अब कैटेगरी बेस्ड ड्रॉज अनाउंस किए हैं, बट कॉन्ट्ररी टू दैट ये ड्रॉ आपका ऑल प्रोग्राम्स ही रहा और टोटल 4300 इनविटेशन इश्यू हुए और 486 का कट ऑफ रखा। अब ये सवाल आता है दोस्तों कि ये कब होगा कैटेगरी बेस्ड का, तो ये तो आ, किस कोई आपको नहीं कह सकता क्योंकि उन्होंने कोई डेट अनाउंस नहीं की है, लेकिन आ, ये कभी भी हो सकता है। अब इसका इम्पैक्ट क्या होगा, तो देखिए दोस्तों ये पूल है, वो पूल पब्लिश करते हैं कितने कैंडिडेट्स है कितने स्कोर स्कोर के बीच में है, लेकिन उन्होंने ये डेटा नहीं पब्लिश किया है कि इस स्कोर में वो कैटेगरीज जो कि उन्होंने पिकअप किए हुए हैं ये कैटेगरी बेस्ड ड्रॉ के लिए, उनके कितने कैंडिडेट्स हैं। तो ऐसे में दो प्रश्न उठता है, क्या ये घटेगा CRS या बढ़ेगा? तो अब ये दोनों डिपेंड करता है कि आ, वो कितना कट कितना प्रोफाइल को इनवाइट करेंगे। जैसे फॉर एग्जांपल मैं एक नंबर दूं, मान लीजिए हंड्रेड थाउजेंड टोटल प्रोफाइल है, ठीक है, इनमें से उन छह कैटेगरी के हमारे पास फोर्टी थाउजेंड प्रोफाइल है, ठीक है। तो दैट मीन्स जब वो कैटेगरी बेस्ड ड्रॉज कंडक्ट करेंगे तो वो फोर्टी थाउजेंड में से कैंडिडेट्स को इनवाइट करेंगे, ओके। तो अब जिस ड्रॉ में भी वो इनवाइट करेंगे उसमें कितने इनविटेशन इशू करेंगे वो मैटर। अगर वो हाई इनविटेशन, जैसे अभी आप देख रहे हो फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड, इससे पहले इससे भी ज़्यादा इनवाइट किए गए थे, तो अगर इतने कैंडिडेट्स को इनवाइट करेंगे तो आपको डेफिनेटली उनको कट ऑफ गिराना पड़ेगा, क्योंकि एक तरफ से आपने कैंडिडेट कम कर दिए और आपको उन इनवाइट भी उतने करना है कैंडिडेट, तो कट ऑफ तो गिराना पड़ेगा। लेकिन अगर उन्होंने बोला कि नहीं हम कम इनवाइट करेंगे, दो हज़ार, तीन हज़ार, एक हज़ार जो भी, तो इन दैट केस वो ज़्यादा होगा। तो इस हिसाब से आ, हमें पता चलेगा। ये तो है। और दूसरा चीज़ ये है दोस्तों कि वैसे लोग जो लोग कि अब तक इनविटेशन नहीं ला पाए हैं, पूल में थोड़ा पीछे रह गए हैं, उनके पास क्या ऑप्शन है? तो देखिए दोस्तों, कुछ चीज़ आपके हाथ में है जिसमें आप अपना मेहनत कर सकते हैं। पहला चीज़ तो देखिए दोस्तों, ये आपकी लैंग्वेज स्किल्स आपके हाथ में है। अगर आप पूल में आईएल्ट्स स्कोर सेवन लेकर हैं तो आप दोबारा एग्जाम में जाइए, एट लेके आइए। मुझे लग पता है कहना बहुत आसान है जब, लेकिन मेरे जैसा आदमी ला सकता है तो आप भी ला सकते हो। उसके बाद दोस्तों अब आपको पूल में यही चीज़ मैं कपल्स के लिए जनरली बोल रहा हूँ कि अगर आप खुद को प्राइमरी और कपल को सेकेंडरी, अप, अपने पार्टनर को सेकेंडरी रखे हो, तो क्या पूल में घुसने से पहले आपने ये पॉइंट्स पे चेक किया था कि अगर आपके पार्टनर को प्राइमरी बनाया जाए और आपको सेकेंडरी, तब कितना स्कोर आएगा? दोनों में किसी भी कॉन्फ़िगरेशन में जिसमें ज़्यादा स्कोर है उसमें आपको पूल में होना चाहिए। तो अगर आप पूल में घुसने वाले हैं तो ये कैलकुलेशन जरूर करें, और अगर घुस चुके हैं और बिना ये कैलकुलेशन किए हुए तो फिर से ये कैलकुलेशन ऑफिशियल साइट पे कर लीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपका गोल क्या है भाई कि इनविटेशन आना चाहिए, चाहे जिस कॉन्फ़िगरेशन में भी या जिस वैलिड कॉन्फ़िगरेशन में आ जाए, तो उसके पीछे जाइए। और जहाँ तक कनाडा आने की बात है तो express entry ही एंड नहीं है, बहुत सारे प्रोग्राम्स है, पीएनपी है, बहुत सारे पायलट प्रोग्राम्स है। तो आपको थोड़ा रिसर्च करना होगा ऑफिशियल साइट्स पे जाकर कि अगर मैं पीएनपी के लिए जाता हूँ तो मेरे क्या ऑब्लिगेशन है, मुझे क्या कंडीशंस फुलफिल करने, मुझे क्या मिल रहा है उससे। तो अगर ऐसे में एक मैच बनता है कि हाँ आपके जो फ्यूचर प्लान्स है, आपके जो एस्पिरेशंस है और जो आपको मिल रहा है, अगर सब कुछ मैच हो जाता है तो ठीक है, वेल एंड गुड, आप आगे बढ़ जाइए। तो इस तरह से ये काम करता है दोस्तों। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.